जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं अजय कुमार वाराणसी उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल nav shikshan पे स्वागत करता हूं। बच्चों आज का वीडियो जो है उसमें 35 महत्वपूर्ण विज्ञान के प्रश्न मैं बताने जा रहा हूं, जो आपके राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा nmms exam, साथ ही साथ जो बच्चे नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा कक्षा 9 की तैयारी कर रहे हैं या सैनिक स्कूल या अटल आवासीय विद्यालय प्रवेश परीक्षा, उन सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक है, और ये जो बच्चों मॉडल पेपर है ये डाइट आगरा द्वारा तैयार किया गया है, जिसमें मेन समन्वय डॉक्टर मनोज कुमार वासने सर ने दिया है और ये काफ़ी बेहतरीन मॉडल पेपर बच्चों यहाँ तैयार किया गया है। तो आइए आज के वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ। और ये बच्चों प्रश्न जो आप पहले खुद से इसका उत्तर दीजिएगा, ना आने पर आप मेरा उत्तर देखिएगा। और काफ़ी प्रश्न आए हुए भी हुए हैं और रिपीट होते भी हैं, इसलिए इनको करना बहुत ही ज़रूरी है। चाहे बच्चों आप जिस भी राज्य से हो आप इन पेपर को जरूर हल कीजिए। जैसे हर एक वीडियो में बताता हूँ कि पैटर्न और सिलेबस पूरा सेम है हर एक राज्य का, जहाँ पर जहाँ पे भी इस समय nmms परीक्षा होने जा रही है। 10 नवंबर को उत्तर प्रदेश के बच्चों की परीक्षा है, तो उनका ओएमआर जो है बदल गया है, मैंने बताया हुआ है ओएमआर अब आपका बदल गया है। तो ओएमआर जो है आप उसको अभ्यास कम से कम 2-3 बार बच्चों कर लीजिएगा, ताकि आपकी तैयारी बच्चों अच्छे से हो जाए। ठीक है, और इस बार गोला भरना है, जैसा मैंने बताया था, इस बार आपको जो गोला रहेगा उसको फिल करना है। ठीक है, काले और नीले बॉल पॉइंट पॉइंट से। ये अब संख्या आपको नहीं लिखनी है, जो 1 2 3 4 लिखना होता था वो संख्या अब आपको नहीं लिखनी है। तो वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा। और एडमिट कार्ड का मैंने ऑलरेडी बता दिया है, कुछ बस नवंबर के प्रथम सप्ताह में कभी भी बच्चों ये आ जाएगा। ठीक है, जिन बच्चों ने व्हाट्सएप ग्रुप नहीं ज्वाइन किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन आपको लिंक मिल जाएगा, आप ज्वाइन करके फ्री तैयारी कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से सूर्य के निकटतम ग्रह है। तो ये देखिए, ये काफी बार ये प्रश्न आया हुआ है और ये हमेशा आता है, और मैं हमेशा ये कहता हूँ, जैसे सूर्य है आपका, ठीक है, तो सूर्य से दूरी ग्रहों की आपको जरूर पता होना चाहिए, उनका क्रम भी पता होना चाहिए, जो भी हमारे 8 ग्रह हैं, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. अब प्लूटो अब नहीं है। तो 8 ग्रह के क्रम, उनकी प्रॉपर्टी, सबसे बड़ा ग्रह, सबसे छोटा ग्रह, सबसे तेज घूमने वाला ग्रह, सबसे, ये सब प्रश्न काफी बार आए हुए हैं। और एक क्रम के आधार पर जो ऑप्शन तीसरा है बच्चों, शुक्र ग्रह, हमारा वीनस जो है, मरकरी है, बुध ग्रह पहले है, इसके बाद आपका वीनस है, शुक्र ग्रह है, तीसरे नंबर पे हमारी पृथ्वी होती है। तो ये सवाल बराबर आएंगे और आते रहते हैं, इस तरह से आप क्रम करके आप जरूर याद रख लीजिएगा। सेकंड क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से कौन सा रासायनिक उर्वरक नहीं है? ठीक है, मतलब केमिकली नहीं बना होना चाहिए। तो यहाँ देखिए साफ साफ देखिए, जैविक खाद जो है, ठीक है, ये हमारा रासायनिक उर्वरक, क्योंकि ये सड़े गड़े अपशिष्ट गोबर वगैरह से सबसे बनाया जाता है। यूरिया आपका क्या है, यूरिया आपका आ, ये आपका आ, केमिकल है, एनपीके केमिकल है, पोटास आपका केमिकल उर्वरक है, यानी कि फर्टिलाइजर्स हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। आ, सवाल है बीजाणु उत्पन्न करने वाले पादप जीव हैं। तो जो बीजाणु उत्पन्न करने वाले पादप जीव हैं उन्हें हम इसमें आपके डबल रोटी की फफूंद में ये पाए जाते हैं। तो 93 का आपका दूसरा ऑप्शन बच्चों सही है। इसके बाद है जड़ द्वारा जल के अवशोषण की दल, दर को बढ़ाया जा सकता है, उसका जो रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन है वो कैसे बढ़ सकता है। ऑप्शन है आपके सामने, इसमें हम लोग ऑप्शंस को दूसरे से कर दें। छाया में रखकर, मंद प्रकाश में रखकर, पंखे के नीचे रखकर या पॉलीथीन की थैली में रखकर। तो जो जड़ द्वारा जल का अवशोषण है वह केवल और केवल यहाँ पर आपके आ, मंद प्रकाश में रखकर हो सकता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका बच्चों ऑप्शन नंबर टू जो है वो सही है। ठीक है, नेक्स्ट है कीटों में, एक मिनट, कीटों में गैस विनिमय के लिए वायु नलिकाओं के जाल को क्या कहते हैं? तो कॉकरोच हो गए या और भी हो गए, तो उसमें उसके जाल को हम क्या श्वास रंध्र कहते हैं, फेफड़े कहते हैं, क्लो क्रोम कहते हैं या वातक कहते हैं? तो उसको बच्चों कहते हैं श्वास रंध्र। तो इसका बच्चों आपका पहला ऑप्शन 95 का पहला ऑप्शन सही है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, निम्न में से धातुओं की प्रकृति नहीं है। तो धातु की अधातु की प्रॉपर्टीज प्रकृति हमेशा आती है और ये मैंने एक्सप्लेन भी किया हुआ है, तो आप प्लेलिस्ट से जाकर जो विज्ञान के वीडियोस बने हैं उसको अवश्य देखिएगा। आघात वर्धनीयता ये है, ठीक है। कुचालकता, भाई धातु तो सुचालक होते हैं, कुचालक होते ही नहीं है, तो आंसर हमें मिल गया दूसरा। तन्यता एक प्रॉपर्टी है और सुचालकता एक प्रॉपर्टी है, ठीक है। ये इसका ठीक बच्चों उल्टा है, ठीक है। तो कुचालकता ये अधातु की प्रॉपर्टी प्रकृति होती है, ठीक है, और इसलिए इसका 96 का आपका दूसरा ऑप्शन बच्चों सही है। निम्न में से कौन सी प्रतिजैविक औषधि है? प्रतिजैविक यानी कि एंटीबायोटिक है, ठीक है। तो यहाँ अलग अलग चीजें हैं, तो स्ट्रेप्टोमाइसिन जो बच्चों है वो आपकी प्रतिजैविक औषधि है। इसके बाद है वाहनों के लिए सबसे कम प्रदूषक ईंधन है। तो सबसे कम प्रदूषण, अब देखिए सीएनजी की गाड़ियां आने लगी, आपको पता होगा, बायोडीजल है, पेट्रोल है और केरोसिन है, ऑप्शंस हैं। तो यहाँ पर CNG compressed natural gas, CNG का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, कई बार आया हुआ है, आ सकता है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, ठीक है। तो ये सबसे कम प्रदूषण उत्पन्न बच्चों करेगा। कैरम बोर्ड पर पाउडर छिड़कने से घर्षण हो जाता है। भाई कैरम बोर्ड पे अगर आप पाउडर छिड़कें या कोई फर्श है अगर आप उस पर पाउडर छिड़क दीजिए तो वो फिसलने लगेगा, ठीक है। तो इसका मतलब उसमें क्या होगा, घर्षण जो है कम हो जाएगा, ठीक है। तो 99 का पहला ऑप्शन बच्चों सही है। इस टॉपिक को मैंने विधिवत एक्सप्लेन भी किया हुआ है। निम्न में से किस आकृति की ध्वनि को हमारे कान सुन नहीं सकते? आवृत्ति, सॉरी, आवृत्ति की ध्वनि को, मतलब किस फ्रिक्वेंसी, देखिए बहुत चालाकी से क्वेश्चन तैयार भी किए जाते हैं, तो कि सुन नहीं सकते। तो देखिए हमारे कान किस रेंज तक सुन सकते हैं, 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक के ध्वनि को हमारे कान, आवृत्ति के ध्वनि को हमारे कान सुन सकते हैं। 38 इसी के अंदर आएगा, 10,800 इसी के अंदर आएगा, 6,800 इसी के अंदर आएगा, 8 हर्ट्ज इससे कम है। साफ साफ पता चल गया जो हमारा आंसर है वो है आठ, आठ हर्ट्ज। ठीक है, तो ये इसका बच्चों दूसरा ऑप्शन है। तो इसको देखिए काफ़ी अच्छा प्रश्न था, इस तरह से संख्या बस बदल दी जाएगी। एक बच्चे ने कमेंट सेक्शन में लिखा कि सर ऐसे प्रश्न बताइए जो परीक्षा में आ रहे हैं। मतलब ये सोचिए कि <laughs> अगर बच्चों मुझे, अगर मैं पेपर भी खुद बनाते रहता ना, मैं तब भी वो सवाल आपको नहीं बताता कि जो परीक्षा में आने वाले हैं। ठीक है, चोरी अगर इतनी ही मेहनत करनी है तो मैं इतनी मेहनत क्या कर रहा हूँ, एक वीडियो बनाता, लो बच्चों रट लो, ये ये सवाल आएंगे। ठीक है, तो बच्चे भी कभी कभी अजीब सा सवाल पूछ देते हैं। ठीक है, उनको थोड़ा सा ही अब मेहनत नहीं करना चाह रहे हैं, सोच रहे हैं शॉर्टकट किस तरीके से हम तैयारी कर लें। ठीक है, तो आप शॉर्टकट में मत जाइए, आप लंबे तरीके को फॉलो कीजिए, सफलता हमेशा आपको प्राप्त होगी। नियत चाल से गति करने वाली वस्तु की दूरी समय ग्राफ होगा। देखिए डिस्टेंस ऑफ टाइम ग्राफ बनता है। ठीक है, तो ये मैंने ये बताया हुआ, एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ये किस तरह का ग्राफ बनेगा, ठीक है, तो इसमें एक सरल रेखा बच्चों बनेगी। ठीक है, तो इसका बच्चों पहला ऑप्शन सही है। ठीक है, ये कितनी दूरी तय हुई और नियत चाल से गति वाली वस्तु, तो ये आपकी इस तरह का ग्राफ इस पे बनेगा। ठीक है, इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। रूमिनेंट्स, चार खाने वाले, चारा खाने वाले पालतू जानवर में सेलुलोज का पाचन कहाँ होता है? ठीक है, मुख में होता है, ग्रसिका में होता है, आमाशय में होता है या अंधनाल में होता है। तो इसका जो सही आंसर है बच्चों वो है आपका अंधनाल। ठीक है, चौथा ऑप्शन इसका सही है। ठीक है, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है आसुत जल की प्रकृति होती है, तो जो डिस्टिल्ड वाटर होता है उसकी प्रकृति बच्चों उदासीन होती है। स्टेनलेस स्टील लोहे में कौन सी धातु को मिलाकर बनाया जाता है? तो आपका इसका 104 हो गया, अब 105 पे आते हैं। तो इसमें आपका जो आंसर है 104 का वो बच्चों क्रोमियम और निकल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों। स्टील जो है क्रोमियम, निकल और आयरन को मिलाकर बनाया जाता है। अब देखिए न्यूमेरिकल क्वेश्चन, न्यूमेरिकल क्वेश्चन के काफ़ी वीडियोस बने हुए हैं बच्चों, आपको प्लेलिस्ट में जाकर उनको बस देखना होगा। ठीक है, तब आपकी तैयारी एकदम आसानी से हो जाएगी। कोई कार 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 25 मिनट चलती है, इसके पश्चात वह 70 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 36 मिनट चलती है, तो कार द्वारा तय की गई कुल दूरी होगी।
ठीक है, अब देखिए आपको फॉर्मूला जो पता होता है वो है speed is equal to distance upon time, यानी कि चाल बराबर होती है दूरी बटे समय। ठीक है, द से दूरी, स से समय, पूरा लिखने जाएंगे ना बच्चों टाइम लगेगा, तो आप भी शॉर्टकट ही परीक्षा के दौरान पीछे रफ्तार में कीजिएगा। तो दूरी कितना हो जाएगा, दूरी जो है, दूरी बराबर क्या हो जाएगा, ये क्रॉस मल्टीप्लाई के तहत दूरी बराबर क्या हो जाएगा, चाल गुणे समय। ठीक है, ये आपको पता चल गया कि फॉर्मूला जो है दूरी का क्या हो गया आपका, यहाँ पर डिस्टेंस का क्या हो गया, स्पीड इंटू टाइम, चाल गुणे समय। ठीक है, इसको दूरी बराबर चाल गुणे समय कर दो, कुछ बच्चे हिंदी मीडियम में परेशान होंगे। अब हम यहाँ देख रहे हैं कि जो चाल है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटा की बात कर रहा है और यहाँ है मिनट। ठीक है, तो भाई मिनट को तो हमें घंटे में बदलना होगा, ठीक है, तभी तो हम इसको दूरी निकाल पाएंगे। तो पहला जो कह रहा है 25 मिनट, 25 मिनट को हम क्या करें, घंटे में बदलने के लिए 60 से भाग दे दें। भाई इसको काट दें, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, इसको काट दें, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, मतलब कि पाँच बटे बारह घंटा ये आ गया। ठीक है, अब आ गया। अब हम गुणा कर सकते हैं। तो पहला जो दूरी निकलेगी, पहले में दूरी निकलेगी, दूरी बराबर चाल गुणे समय, चाल कितनी है 60, समय कितना है आपका पाँच बटे बारह। ठीक है, अब इसको हम काट दें, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व और ये ट्वेल्व फाइव ज़ा आपका सिक्सटी। ठीक है, और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव किलोमीटर। अब ये बच्चों किलोमीटर कैसा है, देखिए घंटा इसका था यूनिट नीचे था, इसका घंटा ऊपर था, घंटा घंटा कट गया, बचा क्या किलोमीटर जो था इसके साथ में। ठीक है, तो पहले की दूरी आप पता चल गई 25 किलोमीटर। वैसे ही 25 किलोमीटर याद रखिएगा। ठीक है, और वैसे ही आपका दूसरे वाले निकालें, दूसरे में भी देखिए 36 दिया हुआ है यहाँ पर आपका मिनट, इसको घंटे में बदलने के लिए 60 से भाग देना होगा, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, ये टेन जा, फिर सिक्स थ्री से काट दें, टू से टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फाइव ज़ा टेन, मतलब कि तीन बटा पाँच घंटा ये आ गया। ठीक है, अब दूसरे वाले के लिए दूरी कितना, पहले वाले के लिए हमारा निकल गया 25 किलोमीटर, तो 25 किलोमीटर की दूरी तय करेगा, दूसरे वाले का हम निकालने जा रहे हैं। ठीक है, तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणे समय, तो चाल कितने नहीं 70, समय कितना है आपका तीन बटे पाँच। ठीक है, फाइव से काट दें, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ये आ गया आपका फोर थ्री जा ट्वेल्व। ठीक है, और ये फिफ्टी टू, ठीक है, और सॉरी फोर्टी टू, फोर्टी टू, ठीक है, किलोमीटर। अब दोनों हमें दूरी मिल गई, बयालीस और दूसरी आपकी पच्चीस, दोनों को जोड़ दीजिए, यहाँ सात ये छः, सिक्सटी सेवन किलोमीटर। देखिए आसानी से सवाल हल हो गया। ठीक है, तो बस फॉर्मूला आपको याद रखना है, इसमें दो पार्ट थे, इसमें दो पार्ट थे आपके। ठीक है, कौन कौन से थे, यहाँ पर देखिए आपका चाल दिया है और समय दिया है, तो हमने चाल और समय दिया था, तो पहला चाल समय निकला पच्चीस किलोमीटर दूरी निकल गई। दूसरा जो दिया गया है सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, ये चाल है और ये समय दिया है, तो इसको समय को बस हमें क्या करना था, घंटे में बदल देना था, तो दूसरा निकल गया और दोनों को हमने जोड़ दिया तो सिक्सटी सेवन आ गया। तो ये आसान से प्रश्न आपको ऐसे ही बच्चों समझ के आपको हल करना होगा। ठीक है, तो सवाल कैसे बदल के आ सकते हैं, फॉर्मूला आपको ध्यान रखना होगा, चाल बराबर दूरी बटा समय होता है। ठीक है, इसके बाद है क्वेश्चन हंड्रेड सिक्स आपके सामने। जब किसी तार से विद्युत धारा प्रभावित की जाती है तो वह चुंबक की भांति व्यवहार करता है या विद्युत धारा का कौन सा प्रभाव है। ठीक है, तो अब बिजली के पंखे, कोई भी मोटर, सब इसी पे बच्चों कार्य कर रहे हैं। यह है चुंबकीय प्रभाव यानी कि मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट। रक्त का लाल रंग होने के लिए उत्तरदायी वर्णक है, तो उसके पीछे केवल और केवल हीमोग्लोबिन है। एच बी जो है रिस्पॉन्सिबल है। एच बी ही बच्चों ऑक्सीजन को ले जाता है या कार्बन डाइऑक्साइड को इधर से उधर ले जाने का कार्य करता है। ठीक है, इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, बिजली का स्विच बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है, तो बच्चों बैकेलाइट का। ठीक है, ये कुचालक होता है और बिजली उपकरण बनाने के लिए बहुत ही उपयुक्त है। नर और मादा युग्मकों के संयोग का प्रक्रम कहलाता है, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया हुआ है, निषेचन। ठीक है, वायु किस दाब के क्षेत्र से किस दाब के क्षेत्र की ओर गति करता है, तो देखिए वायु जो है, आप चल देखते होंगे कि जो हमारी पृथ्वी है ना, जब बच्चों गर्म होती है तो उसमें दाब का, प्रेशर का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट महत्व है। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमेशा हवा गति करेगी अधिक दाब के क्षेत्र से, अधिक दाब के, ये कम दाब के क्षेत्र की ओर होना चाहिए मेरे ख्याल से। ठीक है, तो ये थोड़ा सा गलत प्रिंट हुआ है, अच्छा सॉरी, ये दूसरे वाले ऑप्शन में बच्चों दिया हुआ है अधिक दाब के क्षेत्र से कम दाब के क्षेत्र की ओर, ये उसके लिए ही था कि ये गलत है, ये सही है, मतलब ऑप्शन सही दिया है क्योंकि बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए। जो मैं आंसर बोल रहा था, अधिक दाब क्षेत्र से कम दाब क्षेत्र की ओर हवा हमेशा गति करती है। कोई भी एरिया बच्चों जब गर्म होता है सूरज की रोशनी से, मान लीजिए गर्म हो गया, यहाँ की जमीन के, के कांटेक्ट में जो हवा होती है वो ऊपर उठने लगती है। जब उठती है तो वहाँ पर कम दाब का क्षेत्र बन, बन जाता है और दो बाहर की हवा तेजी से आके इस जगह को पूरी करती है। इसलिए देखिए जो भारत के नक्शे में आप देखेंगे, मुंबई हो गई, ये पूरा एरिया हो गया, यहाँ पर हमेशा सी ब्रिज, लैंड ब्रिज की हम लोग बात करते हैं कि हवा जो बहती है, समुद्र की हवा जमीन की तरफ आती है, जमीन की हवा समुद्र की तरफ जाती है। उसके पीछे यही अधिक दाब और कम दाब का होना है और इसमें जो टेम्परेचर डिफरेंस है उसका बहुत महत्वपूर्ण बच्चों योगदान रहता है, जो अभी समझा रहा था मैं आपको।
ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप के भूकंप की शक्ति के परिणाम को व्यक्त किया जाता है, तो ये बच्चों रिक्टर पैमाने पैमाने पे काफ़ी बार आया हुआ है। संगमरमर का कैंसर किस कारण होता है, तो ये काफ़ी बार प्रश्न है, बताया है, अम्ल वर्षा की वजह से होता है। तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड दो गैसेज रिस्पॉन्सिबल है। जो अम्ल बनेगा वो बच्चों नाइट्रिक अम्ल बनता है पानी के साथ, बारिश के साथ, और यहाँ पे सल्फ्यूरिक अम्ल बनता है, तो इसको भी आप जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम पर रगड़ने पर कांच की छड़ द्वारा कौन सा आवेश अर्जित होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बच्चों, ये धनावेश। ठीक है, हंड्रेड थर्टीन का वन ऑप्शन सही है। कौन सी प्रकृति सूचक ना होकर मानव निर्मित सूचक है कि मानव ने उसको बनाया है, ये भी प्रश्न बदल के आया है, तो मिथाइल ऑरेंज। बाकी ये देखिए तीन जो ऑप्शन है, हल्दी हो गया, लिथमस हो गया, गुड़हल की पंखुड़ियाँ हो गई, ठीक है, ये प्रकृति से लिया गया है। लिथमस भी मानव नहीं बनाया, लेकिन ये प्रकृति से लिया गया है बच्चों, लाइकन से लेकर बना है। ठीक है, और ये मिथाइल ऑरेंज जो है केमिकल कंपाउंड है यहाँ पर पूरी तरह से। निम्न में से कौन विद्युत का चालक नहीं है, तो 115 का बच्चों सही आंसर है आपका आसुत जल। इसके ऊपर अभी जस्ट हमने पढ़ा है। वन्य जीवों के संरक्षण हेतु संरक्षित क्षेत्र कौन सा नहीं है, ठीक है, नहीं है तो यहाँ पर औद्योगिक पार्क नहीं, क्योंकि ये तो पार्क इंडस्ट्री बनाने के लिए, उद्योग खड़ा करने के लिए। वन्य जीव अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान, जैवमंडल आरक्षित ये सभी क्या हैं, जीवों के संरक्षण के लिए आरक्षित संरक्षित क्षेत्र हैं। चीनी को अल्कोहल में परिवर्तित करने का प्रक्रम क्या कहलाता है, तो ये बच्चों ये भी प्रश्न काफ़ी बार आया हुआ है, और ये है किण्वन, फर्मेंटेशन। ठीक है, ध्वनि संचरित नहीं हो सकती, तो 118 का बच्चों सही आंसर है निर्वात में। ठीक है, ये मैंने पिछले वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था कि ठोस में सबसे ज़्यादा और गैस में सबसे कम रहेगा। अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, तो इसका एक मैं वीडियो सोच रहा हूँ, आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि सर ठीक है पूरे दर्पण का कहाँ पे कहाँ कहाँ इमेज बनता है बता दीजिएगा, तो सभी तरह के लेंस और दर्पण का मैं वीडियो बना दूंगा। तो 119 का बच्चों जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू, वास्तविक तथा वस्तु के बराबर। ठीक है, सभी वेब एड्रेस इनमें से किससे शुरू होता है, तो जितने भी वेब एड्रेस हैं आप गूगल पे टाइप भी करते हैं H T T P double dot double back slash से होती है। ठीक है, इसके बाद है एक गीगाबाइट बराबर होता है, तो एक जीबी डाटा आप लोग भी जानते हैं एक जीबी डाटा दिया जाता है, तो उसमें बच्चों एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट होते हैं। बोलते हैं ना कितना एमबी की फोटो है, कितना भाई एमबी का फिल्म है या कुछ भी आप वीडियो देखते हैं। ठीक है, तो जो मैं वीडियोस करता हूँ बच्चों वो ट्राई करता हूँ आपको कम से कम आ, उसको डिप आ, उसको मैं मिनिमाइज़ करता हूँ, छोटा करता हूँ, कम से कम एमबी। जो मेरे वीडियोस बनते हैं वो एक एक जीबी के बनते हैं। अब एक एक जीबी का मैं यूट्यूब पे डालूंगा तो आपका डाटा बहुत खर्च होगा, तो इसको छोटा करता हूँ मैं, ठीक है, उसको कंप्रेस करता हूँ और इसको सौ एम बी पचास एम बी तक लेके आता हूँ ताकि आपका कम से कम बच्चों डाटा खर्च हो। ठीक है, तो इसका भी मैं थोड़ा सा रखता हूँ, ये पहली बार आपको बता भी रहा हूँ क्योंकि इस तरह का प्रश्न आ भी गया है। मिश्र धातु पीतल की अव्ययी धातु है तो 122 इसका है तांबा और जस्ता की। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, काफ़ी बार आया हुआ है। सबसे कम प्रदूषण पैदा करने वाला ईंधन है तो 123 का सही आंसर है बच्चों हाइड्रोजन। ठीक है, डेंगू रोग का वाहक होता है। डेंगू देखिए इस समय फैला हुआ है, कपड़े पूरे पहने, मच्छरदानी का प्रयोग करिए। ये एडिस मस्कीटो है बच्चों। ठीक है, काफ़ी मादा एनाफिलिस से आपको पता है मलेरिया होता है, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। संकटग्रस्त जाति नहीं है। ठीक है, तो 125 का सही आंसर है बच्चों हिरन, बाकी सभी संकटग्रस्त हैं। तो बच्चों आज का वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट और प्रश्न मैं लेके आ, आने वाला हूँ, तो व्हाट्सएप ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिए और तैयारी कीजिए। ठीक है बच्चों, thank you, thank you very much.